सेकेंड वर्ल्ड वॉर से लड़खड़ाती ब्रिटिश हुकूमत और भारतीयों के बढ़ते उत्साह के कारण आखिरकार मजबूर होकर ब्रिटेन की एटली सरकार को 1946 में एक कैबिनेट मिशन भारत भेजना पड़ा। इसी कैबिनेट मिशन की मंजूरी के बाद भारत में संविधान बनने का मार्ग प्रशस्त हुआ। तो इसके लिए जो भारत की सबसे पहली लेजिस्लेटिव असेंबली थी, वही भारत के कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के रूप में काम कर रही थी। तो इसके सामने चैलेंज था कि जो भारत का constitution बनाना है उसके लिए सोर्स कहाँ से इकट्ठे की जाए। तो hello everyone, welcome to PRAGYAN IAS। तो आज हम डिस्कस करेंगे सोर्सेज ऑफ indian constitution. तो जो भारत का constitution है उसे बनने में two year eleven month and eighteen days इतना टाइम लगा था। Two year eleven month and eighteen days, इसको आपको ध्यान रखना है। तो हम इस टॉपिक के बारे में क्यों डिस्कस कर रहे हैं ये भी जान लेते हैं। पिछले कुछ सालों में UPSC और स्टेट पीसीएस के एग्जाम का जो पैटर्न बदला है उसमें चेंज देखा गया है। पहले क्वेश्चन आते थे कि ऐसे वन टू थ्री फोर और इधर ए बी सी डी, पहले क्वेश्चन ये वाले आते थे ऐसे मैच करने के लिए। तो इसमें क्या होता था बेसिकली, अगर हमें एक ऑप्शन पता है तो उससे भी आंसर कभी-कभी आ जाता था, दो पे भी आंसर आ जाता था, तीन तक भी कभी-कभी आंसर आ जाता था। लेकिन जो नया पैटर्न है, नए पैटर्न के अकॉर्डिंग क्या है कि हमें चार के चार स्टेटमेंट या चार के चार ऑप्शन का कंफर्म पता होना चाहिए, तभी हम आंसर दे सकते हैं। जैसे कि स्टेटमेंट वन सही है, दो स्टेटमेंट सही है, या तीनों स्टेटमेंट सही है, या चारों स्टेटमेंट सही है। तो इससे क्या है कि UPSC और पीसीएस का जो ट्रेंड है वो थोड़ा फैक्चुअल सा हो गया है। इस बार का जो 2023 का UPSC का पेपर था उसमें भी देखा गया कि लगभग 50 से 55 क्वेश्चन ऐसे थे जो बहुत फैक्चुअल टाइप के थे। हरियाणा पीसीएस का देख लो या यूपी पीसीएस का आप पेपर देख सकते हैं, उसमें भी यही पैटर्न फॉलो हो रहा है। तो चलो स्टार्ट करते हैं सोर्सेज ऑफ indian constitution. तो जो भारत की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसके सामने सबसे बड़ा चैलेंज था कि इस constitution की फ्रेमिंग के लिए क्या सोर्स कहाँ से लिया जाए। तो मेजर सोर्स है indian constitution का, वो लिया गया है Government Act 1935 से। इसमें आप देख सकते हैं इसमें क्या-क्या चीजें हैं। सबसे पहले फेडरल स्कीम, दूसरा है ऑफिस ऑफ गवर्नर, तीसरा है judiciary, public service commission, emergency provision, administrative details. तो ये सारे टॉपिक जो दे रखे हैं अलग-अलग कंट्री से जो भी दिया है वो भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। इसके साथ-साथ क्योंकि ये छोटे-छोटे टॉपिक है, इनको मैं थोड़ा सा डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा। और एग्जाम में क्या है कि इनसे तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा ही जाएगा कि कौन सा सोर्स कहाँ से लिया है। उसके अलावा इनके बारे में मैं थोड़ा-थोड़ा, जैसे इनके पार्ट्स, इन इनसे रिलेटेड कोई अमेंडमेंट या इनसे रिलेटेड जो आर्टिकल है वो मैं आपको बताऊंगा। तो इसलिए इस लेक्चर को आपको बड़े ध्यान से सुनना है, फिर किसी भी एग्जाम में इससे रिलेटेड अगर क्वेश्चन आएंगे तो आपके नहीं छूटेंगे। तो सबसे पहले है फेडरल स्कीम। फेडरल स्कीम को जानने के लिए जरूरी है कि जो फेडरल सिस्टम होता है उसको जानना। तो फेडरल सिस्टम को जानने के लिए जरूरी है कि इसमें एक होता है कन्फेडरल, दूसरा होता है फेडरल और तीसरा होता है यूनिटरी सिस्टम। इसी में क्या है कि जो इंडिया के अंदर है वो लिया गया है फेडरल स्कीम, यानी फेडरल सिस्टम से मिलती जुलती। तो कन्फेडरल के अंदर आप समझ लीजिए, कन्फेडरल के अंदर क्या होता है बेसिकली, ये जब से यूएसए यूनाइट हुआ है उससे पहले की कंडीशन है। वहां पे क्या होता था कि जो state होते थे उन्हें पूरी फ्रीडम होती थी कि state अलग होके खुद में एक कंट्री बन जाए। तो इस सिचुएशन को कहते हैं कि जहाँ पे जो state है वो अलग हो सकते हैं, वो वो सिस्टम होता है कन्फेडरल वाला। फेडरल के अंदर क्या है कि जो state है और सेंटर है उनके बीच में जो powers है उनका डिस्ट्रीब्यूशन होता है। इसको भी हम डिटेल से समझते हैं इसमें होता क्या है। जो फेडरल स्कीम है, फेडरल स्कीम में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें समझते हैं, उससे समझ में आ जाएगा क्या क्या होता है। जैसे इसमें क्या है कि सेंटर और state के बीच में, जैसे शेड्यूल सेवन आप देखो, शेड्यूल सेवन में क्या है, सेंटर state के बीच में जो powers हैं उनका बंटवारा है। जैसे कुछ मामले हैं सेंटर लिस्ट के जिन पे सेंटर कानून बना सकती है, कुछ है state लिस्ट के जिन पे state कानून बना सकता है, और कुछ है कंकरेंट लिस्ट के जिन पे कंकरेंट लिस्ट जिन पे सेंटर और state दोनों कानून बना सकते हैं। ये चीजें मैंने शेड्यूल वाला जो टॉपिक था, जो सीरीज थी, उसमें आपको करा दी थी। तो शेड्यूल वाला एक हो गया कि शेड्यूल से जो है powers का सेपरेशन ऑफ पावर है सेंटर और state के बीच में। दूसरा इसमें आपको मिलेगी सुप्रीमेसी ऑफ constitution, सुप्री सुप्रीमेसी ऑफ constitution यानी संविधान की सर्वोच्चता, जहां पे संविधान सर्वोच्च होगा। ये चीजें कहां से दिखती है? ये दिखती हैं जुडिशियल रिव्यू जैसी चीजें से। कोर्ट्स हैं वो जो लेजिस्लेचर है या जो विधायिका है, अगर वो कोई कानून बना रही है तो अगर वो कानून को गलत बना रही है तो ये उसको सुधारने का काम करती है। तो ये होता है सुप्रीमेसी ऑफ constitution. एक तीसरी चीज इसमें होती है कि जो constitution होगा उसमें अमेंडमेंट करना थोड़ा हार्ड होगा। तो ये कुछ चीजें हैं जो फेडरल स्कीम में इंडिया के अंदर लागू की गई है और ये ली गई है Government of India Act 1935 से। इसके बाद जो यूनिटरी सिस्टम एक तीसरा मैंने आपको बताया था यूनिटरी सिस्टम, ये आपको मिलेगा ब्रिटेन में। इसमें जैसे यहाँ पे रिटन constitution होगा, इसका एक गुण ये भी है कि रिटन constitution होगा। इसमें क्या है, किसमें constitution रिटन नहीं है, इसमें इसके constitution में इजीली अमेंडमेंट हो सकता है। इसके अलावा यहाँ सेंटर बहुत पावरफुल होता है, सेंटर जो है पावरफुल होता है state की कंपेयर में।
तो मोस्टली जो पावर है वो सेंटर के पास होती है यूनिटरी सिस्टम। अगला है ऑफिस ऑफ गवर्नर, गवर्नर का ऑफिस, यानी ये बात करता है कि जो गवर्नर है इंडिया के अंदर, स्टेट का जो हेड होगा, हेड ऑफ द स्टेट होगा, वो गवर्नर होगा, और उसका Appointment कौन करेगा? उसका Appointment करेंगे president, president of India, president of India इसका Appointment करेंगे। इसका जो कार्यकाल होगा वो होगा पाँच साल का, यानी पाँच साल, पाँच साल के लिए रहेंगे, लेकिन ये प्रेसिडेंट के प्लेजर पे काम करेंगे, जब तक राष्ट्रपति चाहेंगे तब तक ये काम करेंगे। और ये है आर्टिकल 153 और आर्टिकल 154। तो ये दो आर्टिकल आपको ध्यान रखने, प्रेसिडेंट इसको अपॉइंट करता है। अब जो अगली चीज है वो है जुडिशरी। जुडिशरी जो है इंडिया में, जैसे सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 124, ऐसे ही हाई कोर्ट आर्टिकल 214, ये दो आर्टिकल आपको ध्यान रखने हैं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से। जो जुडिशरी है ये ली गई है Government of India Act 1935 से। इसके बाद आता है पब्लिक सर्विस कमीशन। तो पब्लिक सर्विस कमीशन मिलेगा आपको आर्टिकल 315, 315 में, जैसे संघ लोक सेवाएं हो गई, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो सेंट्रल लेवल पे जो ऑल इंडिया सर्विसेज के एग्जाम कंडक्ट कराता है, जैसे UPSC में आईएएस, पीसीएस और आईएफएस, ऐसे ही स्टेट पीसीएस पे हर एक स्टेट का अपना जो है पीसीएस बोर्ड होता है, वो वो मिलेगा आपको इसी के अंदर। इसके बाद बात करते हैं इमरजेंसी प्रोविजन। जो इमरजेंसी प्रोविजन है, ये इमरजेंसी प्रोविजन मिलेंगे आपको आर्टिकल 352 नेशनल इमरजेंसी, आर्टिकल 356 स्टेट इमरजेंसी, या इसको प्रेसिडेंट रूल भी जिसमें बोलते हैं, प्रेसिडेंट रूल इसमें लगाया जाता है, और आर्टिकल 360 फाइनेंशियल इमरजेंसी। ये तो आज तक इंडिया के अंदर कभी लगी नहीं, बाकी ये दोनों इंडिया में लगी है। इन चीज़ों को जो इमरजेंसी वाला टॉपिक है वो अलग से हम डिटेल में पढ़ेंगे। इसके अलावा जो constitution का अमेंडमेंट है वो भी डिटेल में पढ़ेंगे। इसके लिए जो constitution में पार्ट है वो है 18, ये पार्ट्स आपको ध्यान रखना है। अगला टॉपिक, अगला है एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स। जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स है वे मिलेंगे आपको आर्टिकल 256 से 263, और पार्ट है इसके लिए 11, 11 पार्ट। और इसी में आपने देखा होगा आर्टिकल 263 में, तो इसी आर्टिकल 263 में इंटर स्टेट जो काउंसिल है उसके गठन का प्रावधान है। और ये, ये बनाई जाती है किसके द्वारा, इसका गठन किसके द्वारा किया जाता है, ये किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा।
तो ये federal scheme, office of governor, judiciary, public service commission, emergency provisions, administrative details, ये चीजें ली गई है Government of India Act से। मोटी मोटी चीजें हैं, इसके अलावा बहुत सारी चीजें यहीं से ली गई है। और क्वेश्चन में अगर जैसे आपने याद कर रखी कि ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है, यूएसए से क्या लिया गया है, और वो चीजें किसी अदर कंट्री से नहीं है, तो आपको तुक्का भी लगाना हो तो 1935 का जो एक्ट है इसी पे तुक्का लगाना, क्योंकि जो कहीं नहीं है वो यहाँ से ही लिया गया है मोस्टली। अगला देखते हैं कि ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या क्या लिया है। पहला इसमें कंकरेंट लिस्ट, दूसरा है freedom of trade commerce and intercourse, तीसरा है joint sitting of two houses of parliament. मैंने आपको बताया था शेड्यूल सेवन मैंने आपको डिटेल से पढ़ाया था, शेड्यूल सेवन मैंने आपको डिटेल से पढ़ाया था। इसमें तीन लिस्ट के बारे में बताया गया है, centre list, central list, state list और तीसरी है कंकरेंट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट। तो ये जो कंकरेंट लिस्ट है ये क्या है, सेंट्रल लिस्ट पे सेंटर कानून बनाता है, स्टेट लिस्ट पे स्टेट कानून बनाता है, और जो कंकरेंट लिस्ट है, कंकरेंट लिस्ट पे ये दोनों कानून बना सकते हैं। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कुछ सब्जेक्ट हैं, वो एक बार देख लेते हैं कैसे कैसे सब्जेक्ट है। जैसे जो law से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट है वो मोस्टली इसी में है, जैसे आईपीसी, सीआरपीसी, एडोप्शन, बच्चे को गोद लेना, एडोप्शन, मैरिज, डाइवोर्स, इसके अलावा एजुकेशन और एजुकेशन। इसमें जो है 1976 में जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ था उससे भी कई सारी चीज़ें जुड़ी थी। तो नया जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट है वो काफ़ी बड़ा है, उसको हम डिटेल में अलग से उसके लिए एक वीडियो लेके आएँगे। इसके अलावा और इसमें bankruptcy, corruption and insolvency, insolvency, तो मोस्टली ऐसे ऐसे सब्जेक्ट इसके अंडर में आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अगला देखते हैं, अगला है freedom of trade commerce and intercourse, ये आपको मिलेगा आर्टिकल 301, ये आपको मिलेगा आर्टिकल 301 और इसका ये रिलेटेड आर्टिकल 246 से। उसके बाद बात करते हैं joint sitting of the two houses of parliament. ये जॉइंट सिटिंग की नौबत कब आती है? जब पार्लियामेंट के हमारे यहाँ दो हाउस है, लोकसभा और राज्यसभा। जब लोकसभा और राज्यसभा में किसी कानून को लेकर लेके आपस में कोई ऐसा डिस्प्यूट पैदा हो जाए या ऐसा ऐसी बात आ जाए कि दोनों में किसी तरह का मामला ऐसा बढ़ गया है कि कानून नहीं बन पा रहा, तो ऐसे मामले में क्या है कि जॉइंट सिटिंग की होती है। जॉइंट सिटिंग होती है आर्टिकल 108, आर्टिकल 108 में जॉइंट सिटिंग होती है और जो इसका जो चेयरपर्सन होता है वो होता है लोकसभा, लोकसभा स्पीकर।
ये आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कि कनाडा से हमने क्या क्या लिया है। Canada federation with strong centre, Canada से हमने लिया है, कनाडा से लिया है federation with strong centre, vesting of residuary powers in centre, appointment of state governors by centre, advisory jurisdiction of supreme court. अब इनको डिटेल में देख लेते हैं। तो जो इंडिया का फेडरल सिस्टम है वो कनाडा के ज्यादा नजदीक है। तो इंडिया को बोला गया है क्वेसी, क्वेसी फेडरल, फेडरल। अच्छा, इसी में ये कह रहा है विद स्ट्रॉन्ग सेंटर। इसका बेस्ट एग्जांपल है कि जैसे इमरजेंसी लगती है तो सेंटर के अंडर में स्टेट आ जाता है पूरा, तो इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है इमरजेंसी, इमरजेंसी प्रोविजन। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये चीजें बाद में अलग से जो वीडियो लाएँगे ये सब टॉपिक कुछ हम उसमें डिटेल में करेंगे। इसी के बाद है दूसरा है vesting of residuary powers in centre. ये आप देखो, मैंने शेड्यूल सेवन आपको पढ़ाई। शेड्यूल सेवन का जो संबंध था वो तीन लिस्ट से था। ऐसे ही एक रेजिडुअरी पावर है, रेजिडुअरी लिस्ट है, ये मिलेंगे आपको आर्टिकल 248। इसमें क्या है कि जो उन तीनों लिस्ट में नहीं है वो इसमें है, और ये जो लिस्ट है इस पे केवल पार्लियामेंट ही कानून बना सकती है। इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताता हूँ जो किसी एग्जाम में आगे पूछा, पूछी जा सकती है। एक जो constitution में अमेंडमेंट हुआ था 101, ये रिलेटेड था जीएसटी से, जीएसटी से। और इसमें क्या किया, इसमें क्या किया कि इसके में एक 246 ए एक आर्टिकल जोड़ा गया जो जीएसटी के बारे में बताता है। और इसी आर्टिकल 248 की जो powers थी पार्लियामेंट की वो आर्टिकल 246 ए के अंडर में कर दी। ये आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन UPSC में पूछा जा सकता है। अगला है appointment of state governors by the centre. ये मिलेगा आपको आर्टिकल 155 में कि जो गवर्नर्स का जो Appointment होगा वो सेंटर के द्वारा किया जाएगा, प्रेसिडेंट करेंगे। और ये ये चीजें ली गई है कनाडा के constitution से। आर्टिकल 155 इसके लिए आर्टिकल हो गया, टर्म होगी उसकी 5 ईयर और प्लेजर पे काम करेगा वो प्रेसिडेंट के। अगला है advisory jurisdiction of the supreme court. जो सुप्रीम कोर्ट का जो सलाहकार क्षेत्राधिकार है, ये बात कर रहे हैं आर्टिकल, इसको देख लो, आर्टिकल 143 के बारे में। इसमें क्या होता है कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वो सुप्रीम कोर्ट से किसी मैटर पे सलाह ले सकते हैं। उसके लिए भी one forty one, one forty three one और वन फोर्टी थ्री टू दो आर्टिकल दिए गए हैं। तो जो आर्टिकल 143(1 है, अच्छा एक तो इसके लिए जुडिशियल जो बेंच है उसमें होते हैं कम से कम पाँच जज, उन जुडिशियल बेंच का बैठना जरूरी है। दूसरा जो 143 वन है, इस मैटर में ये दोनों ही मामले में जो <clears throat> ये जो आर्टिकल 143 के तहत जो एडवाइस सुप्रीम कोर्ट देगा वो कोई कानून नहीं होगा। एडवाइस जो है, एडवाइस कोई law नहीं होगा, ऐसा मेंशन है आर्टिकल 141 में कि ये एडवाइस जो है ये कोई कानून नहीं होगा। दूसरा, पहले मैटर में जो है जो एडवाइस होगी, पहले मैटर के मामले में जब प्रेसिडेंट एडवाइस लेंगे तो वो देना इसके लिए बाध्य नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट को राय देनी देनी है, और ये राय दे रहा है तो राष्ट्रपति के लिए माननी है तो वो भी बाध्य नहीं है। लेकिन दूसरा मैटर है, इसमें संविधान बनने से पहले या आज़ादी से पहले के जो लॉज हैं उनके बारे में प्रेसिडेंट क्वेश्चन कर सकते हैं, और इस मैटर पर सुप्रीम कोर्ट को जो है एडवाइस देनी ही होती है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला देखते हैं आयरलैंड। आयरलैंड से हमें मिले हैं DPSP, nomination of member of Rajya Sabha, method of election of president. ये तीन चीजें हम देखते हैं। पहले डीपीएसपी। डीपीएसपी constitution में आर्टिकल 36 से लेके आर्टिकल 51 तक मिलेंगे, और इसके लिए पार्ट कौन सा है? पार्ट है इसके लिए फोर, पार्ट है इसके लिए फोर, पार्ट फोर है, पार्ट फोर। दूसरा इसमें क्या है कि जो सेंट्रल government है वो जो सिटीजन है, जो पर्सन है, उनके हित में काम करेगी ना, और वो ऐसे कानून बनाएगी जिससे समाज का भला हो सके। ये हो गया डीपीएसपी। दूसरा है nomination of member of Rajya Sabha. जो राज्यसभा के मेंबर है उनके नॉमिनेशन के प्रोविजन, वो केस जो 12 मेंबर है टोटल जो स्ट्रेंथ है वो 250 होनी चाहिए, लेकिन अभी 250 नहीं है, अभी है 245 राज्यसभा की। दो हाउस है, राज्यसभा और लोकसभा। तो इसमें जो हमारी राज्यसभा है इसमें जो 12 मेंबर है, 12 मेंबर का जो नॉमिनेशन है वो करेंगे president of India, president of India. तो ये वाला प्रोविजन लिया गया है आयरलैंड से। अगला है method of election of president. President के इलेक्शन का मेथड, तरीका, यानी कैसे राष्ट्रपति का चुनाव होगा। एक तो भारत में जो प्रेसिडेंट of India है वो इनडायरेक्टली तरीके से चुने जाते हैं, कैसे? तो बात करेंगे method of election of president. जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट of India है, उनके चुनाव का तरीका क्या है? उनके चुनाव का तरीका सीधा सा है, सिंपल सा है। एक तो जो लोकसभा और राज्यसभा दोनों हाउस के जो इलेक्टेड मेंबर होते हैं, जो चुनाव द्वारा, द्वारा इन सदनों में जाते हैं, जैसे राज्यसभा में 12 मेंबर अपॉइंट होते हैं तो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में भाग नहीं लेंगे। तो जितने भी इलेक्टेड मेंबर है डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो, वो, वो पार्टिसिपेट करेंगे। लोकसभा वाले भी जो इलेक्टेड मेंबर हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे। ऐसे ही जो जितने भी state हैं इंडिया के अंदर, state असेंबली के जितने भी इलेक्टेड मेंबर हैं वो वोटिंग करेंगे। तीसरा जो पुडुचेरी और दिल्ली है, यहाँ पे भी विधानसभा है, यहाँ के जो इलेक्टेड मेंबर हैं वो वोट करेंगे। इसके अलावा इसका एक और मेथड है, वो है कि मेथड ये है कि प्रोपोर्शनल, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए और दूसरा है रिप्रेजेंटेशन, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए और दूसरा है इसमें सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। इन दोनों को बात, इन दोनों बातों का एक मतलब ये है, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन और सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। मैं आपको समझाता हूँ। जैसे इलेक्शन में दो कैंडिडेट खड़े हैं तो दो में से एक होता है कि ये पहला कैंडिडेट है, ये दूसरा कैंडिडेट है। तो इसको क्या है कि मैं वोट कर रहा हूँ, सपोज करो एज ए इलेक्टेड मेंबर राज्यसभा, विधानसभा, लोकसभा मैं वोट कर रहा हूँ, तो इसको मैं पहली प्रेफरेंस दे दूँ, इसको दूसरी दे दूँ। कोई दूसरा आया उसने भी इसको पहली दे दी, इसको दूसरी दे दी। तो ऐसे क्या होगा कि जिसको सेकेंडरी जो प्रेफरेंस मिल रही है वो कट हो जाएगी, फर्स्ट प्रेफरेंस काउंट हो जाएगी। आगे जाके हो सकता है इसको दूसरी मिल रही हो, इसको पहली मिल रही हो, तो इसकी दूसरी प्रेफरेंस कैंसिल हो जाएगी, इसकी फर्स्ट प्रेफरेंस मिल जाएगी। तो ये है प्रोपोर्शनल मेथड। तो बात करेंगे जापान की। जापान से क्या लिया है? जापान से लिया है प्रोसीजर स्टेब्लिश्ड बाय law. वैसे तो ये यूके में भी फॉलो होता है, यूके, यूके के अंदर भी जो है प्रोसीजर स्टेब्लिश्ड बाय law ही फॉलो होता है, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया। ये देखते हैं ये क्या है। एक चीज और आपने सुनी होगी, ड्यू प्रोसेस ऑफ law, ये है यूएसए का। ये यूएसए वाला जब पार्ट पढ़ेंगे उसमें आएगा जुडिशियल रिव्यू, वहाँ ये फॉलो होता है। लेकिन समझने के लिए अभी दोनों को थोड़ा साथ समझते हैं कि प्रोसीजर स्टेब्लिश बाय law क्या है। इसमें क्या होता है, जैसे हम लेजिस्लेचर कोई कानून अगर बना रहे हैं, लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर जैसे कोई अगर कानून बना रहा है तो उसके लिए अलग से एक law बनाया गया है कि इस मेथड से इसको ये बनाना है। तो इसमें चेक किया जाएगा कि ये जो मेथड है, मेथड ये सही है या गलत है। इसमें ये चेक नहीं किया जाएगा कि इसके पीछे इसका इंटेंशन क्या था, इसके इंटेंशन को चेक नहीं किया जाएगा। तो ये अपने आप में एक लेस स्कोप वाली बात हुई, लेस स्कोप। वहीं ड्यू प्रोसेस ऑफ law में लार्ज स्कोप वाली बात होती है। ये, ये इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि जो प्रोसीजर स्टेब्लिश बाय law है, इसका जो हम एक वेन डायग्राम बनाते हैं वो बनेगा ये, प्रोसीजर स्टेब्लिश बाय law का वेन डायग्राम बनेगा ये, और ड्यू प्रोसेस ऑफ law का वेन डायग्राम बनेगा ये, ड्यू प्रोसेस ऑफ law.
यानी इसमें क्या है कि इसमें सुप्रीम कोर्ट ये चेक कर सकता है कि वो किस इंटेंट इन उसके इसके पीछे जो लेजिस्लेचर की मंशा है वो सही थी गलत थी, इसको पूरे को चेक करेगा। आगे है सोवियत यूनियन, यूएसएसआर और नाउ रशिया। इससे क्या लिया हमने? इससे लिया हमने फंडामेंटल duties. फंडामेंटल duties हमारे constitution में कहाँ है? फंडामेंटल duties है आर्टिकल 51 ए, और इसके लिए फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट किया गया था 1976 में, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ था। ये जो है स्वर्ण सिंह जो कमेटी थी, स्वर्ण सिंह कमेटी, उसकी सिफारिश पे इनको लागू किया था। लेकिन उस टाइम जो फंडामेंटल duties थी वो थी 10 constitution में। अभी फंडामेंटल duties कितनी है? अभी है 11, 11 फंडामेंटल duties है। तो जो एक फंडामेंटल ड्यूटी है वो जुड़ी है 86 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। कब हुआ था? 2002 में। इसमें क्या है? इसमें यह है जो 11वीं जो फंडामेंटल ड्यूटी है, इसमें यह है कि जो 6 टू 14 एज के जो चिल्ड्रन है उनके जो पेरेंट्स हैं उनकी जिम्मेदारी होगी कि वो उनकी जो पढ़ाई लिखाई है उस पर ध्यान दे, उनके पढ़ाने लिखाने को प्रमोट करे। ये इसमें है। तो इसमें तीन चीजें हो गई, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, आर्टिकल 51 ए 1976 में हुआ, स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशन पे इसको लागू किया गया था और उस टाइम इसमें 10 फंडामेंटल duties इंक्लूड की गई थी। अभी 11 है। एक जो है एट्टी सिक्स अमेंडमेंट 2002 से इसमें जोड़ी गई और 6 टू 14 ईयर के जो बच्चे हैं उनके पेरेंट्स की जिम्मेदारी होगी कि वो उनके पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दे। अगला देखते हैं, अगला क्या है? अगला है प्रियम्बल में जो है आइडियल्स ऑफ justice, जो हमारी प्रियम्बल है, प्रियम्बल वाला टॉपिक हम कर चुके हैं और उसमें तीन ही चीजें हमने पढ़ी थी, social justice, economic justice, social justice, economic justice और political justice, three type of justice की बात की गई है, ये हम प्रियम्बल वाले टॉपिक में कर चुके हैं। अगला है यूके, क्योंकि इंडिया यूके की कॉलोनी रहा है तो बहुत सारी चीजें कुछ 1935 का जो एक्ट था उससे ले ली गई थी, लेकिन ऑलमोस्ट यूके में जो कानून बन रहे थे उन्हीं को बहुत सारी चीजों को हमने फॉलो किया। वो कौन कौन से हैं? जैसे पार्लियामेंट्री government. पार्लियामेंट्री government क्या होती है, इसको ऐसे समझो, जो पार्लियामेंट्री government है उसमें एक कैबिनेट होगी, जो कैबिनेट का हेड होगा वो होगा प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर जो है कैबिनेट का हेड होगा। अगला है rule of law. Rule of law का मतलब है कि जो law बनाया गया है वो सबके लिए इक्वल है, रूल जो है सबके लिए इक्वल है और रूल से बड़ा कोई नहीं है, यानी no one above the rule.
तो दो चीजें हैं इसमें, रूल सभी के लिए इक्वल है और no one above the rule, कानून से बड़ा कोई नहीं है। तीसरा है इसमें लेजिस्लेटिव प्रोसीजर। लेजिस्लेटिव प्रोसीजर क्या है ये देखते हैं। पार्लियामेंट के अंदर दो हाउस है, पहला है राज्यसभा, दूसरा है लोकसभा। तो यहाँ पे अगर कोई भी बिल लाना हो तो ये तो वो लोकसभा से आ सकता है या राज्यसभा से आ सकता है। उसके बाद दो किसी भी हाउस से जो है बिल लाया जा सकता है। उसके बाद उसकी एक, प्रो, एक प्रोसीजर होता है उसका, जिसके द्वारा वो प्रेसिडेंट तक जाता है, प्रेसिडेंट के साइन के लिए जाता है या अप्रूवल के लिए जाता है, और फिर वो बन जाता है एक्ट। तो ये जो प्रोसीजर है यही लेजिस्लेटिव प्रोसीजर है। ये चीजें हम बाद में जब पार्लियामेंट वाला जो, जो क्लास होगी उसमें इनको डिटेल से देखेंगे। अब बात करेंगे हम citizenship की, यानी इंडिया के अंदर जो है सिंगल citizenship है और ये प्रोविजन लिया है हमने यूके के अंदर से। सिंगल citizenship में क्या है, एक होती है सिंगल citizenship, सिंगल citizenship, एक होती है डबल citizenship. तो इंडिया के अंदर है सिंगल citizenship लागू। इसमें क्या है कि कोई भी इंडियन है वो एक टाइम पे केवल इंडिया का ही सिटीजन हो सकता है, यानी यहाँ के स्टेट का भी सिटीजन नहीं है, जैसे यूएसए के अंदर है स्टेट का भी सिटीजन नहीं है, वो केवल इंडिया का सिटीजन है और अदर कंट्री का भी सिटीजन नहीं होगा वो। और ये जो citizenship वाला प्रोविजन है ये है आर्टिकल, आर्टिकल 5 से 11, आर्टिकल 5 से 11, और ये है इसके लिए पार्ट है 2, पार्ट है 2, पार्ट 2 में ये मेंशन है। अब देखते हैं अब है कैबिनेट सिस्टम। कैबिनेट सिस्टम के अंदर क्या है कि कुछ कैबिनेट मिनिस्टर होते हैं, कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं, इन्हीं कैबिनेट मिनिस्टर्स का एक हेड होता है प्राइम मिनिस्टर, और यही लोग मिलके जो है जो government होती है उसको चलाते हैं। अगला है प्रो-, प्रेरोगेटिव रिट्स, यानी रिट्स आपने सुना होगा। आर्टिकल 32, आर्टिकल 32 में 5 टाइप्स ऑफ रिट्स दी गई है। तो ये जब फंडामेंटल राइट वाली चीजें हम constitution में करेंगे तब इन चीजों को बड़े डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन अभी देख लेते हैं 5 रिट कौन सी है। 5 रिट में पहली है हेबियस कॉर्पस, दूसरी है मैंडामस, मैंडामस रिट हो गई, फिर एक है प्रोहिबिशन, एक है सर्श्योररी और एक हो गई क्यो वारंटो।
तो कुल मिला के इंडिया के अंदर ये है पाँच रिट। आगे देखते हैं पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस, ये रिलेटेड है आर्टिकल 105 से constitution के। इसमें क्या है कि जो पार्लियामेंट के मेंबर होते हैं उन्हें कुछ प्रिविलेजेस दिए जाते हैं, जैसे कि जब वो पार्लियामेंट में कि कोई कोई हाउस जो है वर्किंग में है उस टाइम उसके 40 दिन पहले और उसके 40 दिन बाद उनकी गिरफ्तारी नहीं हो सकती। दूसरा उन्हें क्या है कि आर्टिकल 19(1 के तहत उन्हें फ्रीडम ऑफ स्पीच होती है। तो कुछ इसमें प्रिविलेजेस है, बाद में जब ये सीरीज करेंगे उसमें आगे इसको डिटेल से देखेंगे। आगे है बाई कैमरलिज्म। बाई कैमरलिज्म का मतलब है कि ये है हमारी पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में दो हाउस है, पहला है राज्यसभा और दूसरा है लोकसभा, और इसका जो हेड है वो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो ये जो दो हाउस है यही है बाइकैमरलिज्म। अब बात करते हैं कि यूएसए का जो constitution है उससे हमने क्या लिया है यूएसए से। पहला है फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट आपने देखा होगा आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35, और इसके लिए पार्ट कौन सा दिया गया है? पार्ट दिया गया है इसके लिए थर्ड। ये आपको ध्यान रखना है पार्ट कौन सा है। तो कुल मिला के 12 से 35 हो गए हमारे फंडामेंटल राइट। इसके बाद है इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, यानी जो इंडिया की जो जुडिशरी है ना वो इंडिपेंडेंट है, यहाँ सेपरेशन ऑफ पावर है। मतलब जो इंडिया की जुडिशरी हुई वो पार्लियामेंट के अधीन काम नहीं करती, वो इंडिपेंडेंट है। तीसरा है judicial review. Judicial review, judicial review क्या है? अभी मैंने आपको बताया था जब जापान वाली बात हम पढ़ रहे थे उसमें procedure establish by law Japan से लिया गया था। तो ऐसी जो जुडिशियल रिव्यू है, जुडिशियल रिव्यू क्या आता है? जुडिशियल रिव्यू में जब जुडिशियरी जो है लेजिस्लेचर के बनाए कानूनों में इंटरफेयर करने लगे कि उसने कानून सही बनाया है या गलत बनाया है, और ये इस, इसके लिए क्या होता है? Due process of, due process of law. For example इसमें हम मेनका गांधी का केस ले सकते हैं। मेनका गांधी के साथ क्या हुआ था कि उन्हें फॉरेन में जाना था, तो उनका जो पासपोर्ट है, पासपोर्ट जो है वो government ने जब्त कर लिया था। इसके लिए वो सुप्रीम कोर्ट चली गई। तो उसमें हुआ क्या कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आर्टिकल 19 में जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच है, तो उसको सरकार <clears throat> उसके रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन पे छीन सकती है, वो एक अलग बात है। लेकिन इंडिया के बाहर घूमना उसका जो फंडामेंटल राइट है 21 राइट टू liberty, इसको छीन दिए। तो ये हुआ एग्जाम्पल जुडिशियल रिव्यू का। यानी जब सरकार कोई कानून बना रही है और जुडिशरी को अगर वो लग रहा है कि वो कानून गलत बना दिया, उसमें सरकार का इंटेंशन गलत था, तो क्या है कि उसको खारिज कर सकती है। आगे देखते हैं इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट, ये है आर्टिकल 61। इसमें क्या है कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है उसका उनका इम्पीचमेंट कैसे होता है ना, ये आर्टिकल 61 में दिया गया है। यानी प्रेसिडेंट को भी कुछ आधारों पे जो है इम्पीचमेंट लगा के हटाया जा सकता है। और इम्पीचमेंट ऐसा वर्ड है जो केवल प्रेसिडेंट के हटाने के लिए यूज किया गया है, बाकी पूरे constitution में और कहीं इसको यूज नहीं किया गया है। जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज है, हाई कोर्ट के जज है, सीएजी है, उसके लिए रिमूवल वर्ड यूज किया गया है, रिमूवल। बाकी इम्पीचमेंट यूज किया गया है खाली आर्टिकल 61 प्रेसिडेंट के लिए। आगे देखते हैं removal of supreme court and high court जजेस, यानी जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस हैं उनको भी हटाया जा सकता है, ये भी यूएस से। फिर पोस्ट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट, जो वाइस प्रेसिडेंट है इसका अब देख लेते हैं ये क्या है। आर्टिकल 64 उसमें लिखा है कि भारत का एक वाइस प्रेसिडेंट होगा, और ये वाइस प्रेसिडेंट जो है आर्टिकल 89(1 में लिखा है कि जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है ये होंगे राज्यसभा के चेयरपर्सन। तो ये दो article post of vice president से रिलेटेड है, आर्टिकल 64 और आर्टिकल 89(1, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखते हैं जर्मनी का जो वीमर constitution था उसकी बात करते हैं, उससे लिया गया है suspension of fundamental right during emergency. देखो इमरजेंसी हम अलग से टॉपिक पूरा कवर करेंगे। इमरजेंसी की जो बात की गई है वो आर्टिकल 352 में की गई है, 356 में की गई है और 360 में, है ना। तो जो सस्पेंशन होता है फंडामेंटल rights का ड्यूरिंग इमरजेंसी वो होता है आर्टिकल 352 की जब इमरजेंसी लगती है उसमें। और उसमें क्या होता है कि 358 और 359 जो आर्टिकल है उनको आधार बनाया जा सक-, जाता है। जैसे 358 लगेगा, 352 लगते ही, तो इसमें क्या है आर्टिकल 19 ये चले जाएँगे। ऐसे ही 359 प्रेसिडेंट को पावर होती है कि वो कौन-कौन से फंडामेंटल राइट का सस्पेंशन कर सकते हैं। उसमें आर्टिकल 20 और 21 को छोड़ के बाकी फंडामेंटल राइट को सस्पेंशन कर सकते हैं। लेकिन इसमें आप एक बात समझ सकते हो, जैसे आर्टिकल 32 सस्पेंस का सस्पेंशन कर दिया तो 20-21 का तो यहाँ कोई मतलब नहीं रह गया। लेकिन इसका भी एक रास्ता है, वो है आर्टिकल 226, ये है हाई कोर्ट की रिट, यानी रिट के मामले में हाई कोर्ट का दायरा ज्यादा बड़ा है। आगे देखते हैं, आगे है कि जो साउथ अफ्रीका है वहाँ से क्या क्या लिया गया है। Procedure for amendment in the indian constitution, जो इंडिया का constitution है उसके अमेंडमेंट का प्रोसेस लिया गया है। अमेंडमेंट आर्टिकल 368 में मेंशन है और इसके दो प्रोसेस हैं। एक होता है कि पार्लियामेंट से पूरा अमेंडमेंट, दूसरा होता है parliament plus half state, 50% state की परमिशन। तो ये पूरा जो है डिटेल में आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी इतना जान लेते हैं 368 इससे रिलेटेड आर्टिकल है और ये साउथ अफ्रीका से तो इसका जो प्रोसीजर है वो लिया गया है। अब बात करेंगे election of member of Rajya Sabha. Election of member of Rajya Sabha, इसके लिए ऑलरेडी हमारे चैनल पे वीडियो आ चुकी, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ ये रिलेटेड है। इसमें क्या है, इसमें टोटल मेंबर हो सकते हैं, मैक्सिमम मेंबर राज्यसभा में 250, करंट में 245, और इसमें से जो 12 मेंबर है वो अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट। बाकी जो मेंबर है उनका जो उनके इलेक्शन का जो प्रोसीजर है ऑलरेडी उसके लिए आकाश सर वीडियो बना चुके हैं, तो वो आप जाके देख सकते हैं। अब बात करेंगे फ्रांस की। फ्रांस से क्या लिया, फ्रांस से लिया है रिपब्लिक, और दूसरा है ideals of liberty, equality and fraternity in the preamble. ये नारा था फ्रांस की क्रांति का, फ्रांस की क्रांति का नारा था liberty, इक्वलिटी एंड फ्रेटर्निटी, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। तो ये तीन वर्ड ये प्रियम्बल में इंक्लूड है। प्रियम्बल का टॉपिक ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ, तो ये आपको ध्यान रखना है। एक रिपब्लिक, रिपब्लिक वर्ड भी जो है प्रियम्बल में मेंशन है। रिपब्लिक मैंने आपको बताया था, रिपब्लिक होता क्या है, जहाँ head of the state, head of the state जो होगा वो इलेक्ट होगा, डायरेक्टली हो सकता है या इनडायरेक्टली, वहाँ की जनता द्वारा, वहाँ के लोगों द्वारा directly indirectly head of the state elect हो, होगा। जैसे इंडिया के अंदर president, president of India elect होते हैं, तो इंडिया क्या हुआ, एक रिपब्लिक हुआ। ऐसे ही एग्जाम्पल लो आप यूके का, यूनाइटेड किंगडम के अंदर क्या है कि वहाँ जो हेड ऑफ द state है ब्रिटेन जो है, वहाँ पे क्राउन का शासन है, क्राउन वहाँ का हेड है, यानी क्राउन जो है हेरिडिटरी है, उसको जो जनता है, जो लोकल है, लोग हैं, पीपल है, वो उसको सिलेक्ट नहीं करते। तो सोर्सेज ऑफ इनकम का टॉपिक आज खत्म हुआ। इसको आप अच्छे से ध्यान से वीडियो को देख लेना, यहीं से काफी क्वेश्चन आपको मिलेंगे। और आगे भी हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग जो चैप्टर हैं, जो मेन मेन टॉपिक है, वो आपके लिए लेके आते रहेंगे। Thank you.